Good morning my dear children and my dear parents. See, ma'am आपको किस कौन सा पिक्चर दिखा रही है? ये पिक्चर है एक सीनरी का। सीनरी मतलब नेचुरल जो एलिमेंट्स होते हैं ना हमारे, जैसे देखो ये माउंटेन्स हैं, सन है, बर्ड है, माउंटेन्स में से बहती हुई ये रिवर है, रिवर के किनारे एक छोटा सा घर है, ट्रीज हैं दूर दूर, है ना। तो ये एक सीनरी है। सीनरी यानी नेचुरल एलिमेंट वाला पिक्चर। बच्चों है ना, हमारी जो लैंड होती है ना, उसके डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स होते हैं। जैसे ये है ना माउंटेन वाली लैंड है, यानी जहाँ पर माउंटेन्स होते हैं, वैलीज होती हैं। वैली मतलब सी ये जो ये वी शेप की ये जगह है ना, दोनों माउंटेन के बीच वाली, उसको हम वैली बोलते हैं, है ना। ये ग्रीन ग्रीन होती है, कई बार इस पर स्नो छाया हुआ होता है, है ना, इसको वैली बोलते हैं। और जो प्लेन लैंड होती है ना, उसको प्लेन्स बोलते हैं, यानी जो सिंपल वाले जो मैदानी इलाके होते हैं ना, जैसे हमारा घर, हमारी सोसाइटी, हमारी स्कूल वगैरह, प्लेन्स मतलब एकदम जो सीधे एरियाज होते हैं ना, उस पर बने हुए हैं। ये वैलीज हैं, ये हिली एरिया बोलते हैं, माउंटेन एरिया बोलते हैं इसको, जो ऐसे पहाड़ी इलाके होते हैं उसको। तो ऐसे डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स होते हैं लैंड के। आज है ना मैम आपको एक वर्कशीट दे रही है, वो आपको कंप्लीट करनी है। देखिए मैम ने है ना खुद से ऐसे सीनरी बनाई है, लेकिन मैम जो आपको वर्कशीट दे रही है उसमें आप जैसी भी चाहो सीनरी बना सकते हो, कुछ भी। जैसे मैम ने ये रिवर और माउंटेन ड्रॉ कर किया है, हाउस ड्रॉ किया है, लेकिन आप जो भी चाहे वो ड्रॉ कर सकते हो। Wait, ma'am will show you. See, this is your today's worksheet. Draw a scenery and colour it. आपको है ना किसी भी टाइप की सीनरी यहाँ ड्रॉ करनी है। आ, आप चाहो तो ऐसे जैसे मैम ने हाउस वगैरह रिवर वगैरह बनाया वो ड्रॉ कर सकते हो, या आप चाहो तो आप सी मतलब समंदर ड्रॉ सक, कर सकते हो, या आप सिर्फ पहाड़ ड्रॉ कर सकते हो डिफरेंट टाइप के, ग्रास लैंड्स ड्रॉ कर सकते हो, फॉरेस्ट यानी जंगल ड्रॉ कर सकते हो। उसको ड्रॉ करके उसको कलरिंग भी करना है, ठीक है। Submit the worksheet in Octopod. Thank you.